राजधानी भोपाल में कार्यालय मुख्य अभियंता लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग भोपाल द्वारा एक विज्ञापित जारी की गई, जिसमें सफाई कामगार हैंड पंप टेक्नीशियंस की नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकला निकाला गया, जिसमें 15 जुलाई को वॉक इन इंटरव्यू के जरिए इन की भर्ती होनी थी, लेकिन जब यह लोग यहाँ पर पहुँचे तो अधिकारियों ने इन लोगों का इंटरव्यू लेने से इनकार कर दिया। इन लोगों का कहना है कि पूर्व में भी कई जगह पर हमें इंटरव्यू के लिए बुलाया गया, लेकिन फिर मना कर दिया गया। अब प्रदेश में अलग अलग जगह से विकलांग आए हैं। विकलांगों ने बताया कि अधिकारियों ने हमारे साथ धक्का मुक्की भी की।
मध्य प्रदेश सरकार वादा तो करती है कि हम लाखों नौकरियाँ दे रहे हैं बेरोजगारों को, मगर ज़मीनी हकीकत ये है कि सतपुड़ा भवन के पास आज जो विकलांग लोग हैं वो परेशान हो रहे हैं। उनको अभ्यर्थियों को बुलाया गया था कि आज उनका इंटरव्यू पंद्रह तारीख को लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग में तीन पद निकले थे विकलांगों के लिए, मगर उनका इंटरव्यू नहीं हो रहा है और वो लोग परेशान है और ना ही उनको कोई जानकारी मिल रही है। आइए हम उनसे जानते हैं क्या उनकी परेशानी है।
आज हम लोक स्वास्थ्य यांत्रिक में आज हमारा पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस को विज्ञापन के ज़रिए ही इंटरव्यू देने का बुलाया गया था, उसमें विज्ञापन में दिया था। और अब यहाँ पर आए तो अधिकारी इंटरव्यू लेने से मना कर रहे हैं, कह रहे हैं हमने आपको बुलाया ही नहीं, जिसमें विज्ञापन में क्लियर लिखा है। इन लोगों ने जब हम फॉर्म जमा करने आए, इन्होंने फॉर्म नहीं लिए, कहने लगे कि आप पोस्ट करिए, हम ऐसे नहीं लेंगे। हम लोगों ने सौ सौ दो दो सौ रुपये के तीन तीन सौ रुपये खर्च करके फॉर्म भरे इधर आके भी काफ़ी दूर दूर से आए। और अब ये लोग कह रहे हैं कि हम अपने हिसाब से बुलाएँगे, मेरिट लिस्ट बनाएँगे। इन लोगों ने ना ही ऑनलाइन कोई सूचना डाली, ना अपनी वेबसाइट पे कोई सूचना डाली विभाग की, जिससे हम लोग उसको देख के नहीं आते। मगर इन्होंने किसी प्रकार की सूचना नहीं करी। अब कुछ लोगों का इंटरव्यू ले रहे हैं और कई लोगों को कह रहे हैं बाद में लेंगे।
हमारे साथ और भी विकलांग मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं। आप कहाँ से आए?
सर मैं नरेश प्रसाद सीहोर जिला बुधनी तहसील से आया हूँ और मैं भी इसी पद के लिए आया था। मेरे साथ भी ऐसे ही व्यवहार किया, मना कर दिया उन्होंने कि बोले अभी नहीं, हम आपको फ़ोन करके बुलाएँगे, मेरिट बनाएँगे, इसी आधार पर लेंगे, अभी आपको कुछ नहीं बताया जाए। तो यही सब है।
आप देख सकते हैं कि राजधानी भोपाल में सतपुड़ा भवन के सामने विकलांग जो हैं अपनी नौकरी के लिए भटक रहे हैं। हमारे साथ एक विकलांग और मौजूद है, उनसे हम बात करते हैं कि सर आपकी और क्या परेशानी है आज यहाँ?
सर, हम लोगों को यहाँ पे जो फॉर्म भराए गए थे उसमें नोटरी वगैरह भी करवाई गई है शपथ पत्र द्वारा, जिसमें हमारा खर्चा लगभग दो सौ रुपये के समथिंग फॉर्म भरने में आया है। फिर हम यहाँ पे जमा करने आए, उसमें भी हमारा खर्चा हुआ। यहाँ पे हमें कह, कह दिया गया कि यहाँ पे जमा नहीं होगा, आप पोस्ट द्वारा भेजिए, उसी के द्वारा स्वीकृत किया जाएगा ओनली। ठीक है। फिर इसके बाद आज हम आए इंटरव्यू के लिए, जो कि उसमें जो विज्ञापन यहाँ से निकाला गया था उसमें था। तो विज्ञापन के द्वारा हम आए हैं तो यहाँ के उनने बोल दिया हम हमारे हिसाब से लेंगे, कोई डेट नहीं दे रहे हैं कब लेंगे, कब कैसा क्या रहेगा। लेकिन हम लोग आ गए हैं सर, हमारा तो ख़राब होता है ना दिन। और फिर हम लोग यहाँ आते हैं, परेशानी सर आप लोग जानते हैं दिव्यांग के साथ कितनी होती है।
दिव्यांगजनों ने अपनी पीड़ा सुनाई। उन्होंने यही कहा कि अफसरशाही बहुत ही ज़्यादा हावी है मध्य प्रदेश में, हम लोगों को परेशान किया जा रहा है। विज्ञापन देके अब ये नौकरी पे हम लोग आज विज्ञा इंटरव्यू देने आए थे, मगर हमारा इंटरव्यू नहीं किया जा रहा है। हम लोग परेशान हैं, न्याय की गुहार लगा रहे हैं सरकार से। कैमरामैन लखन के साथ धर्मेंद्र साहू, भोपाल।